नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि हम सभी सरकारी जॉब अलर्ट लेकर आपके सामने आते हैं। साथ ही साथ आपको अगर ऑथेंटिक और ऑफिशियल जानकारी चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन ऑन कर सकते हैं, क्योंकि हम सभी क्षेत्रों में जो है आपको ऑथेंटिक न्यूज़ देते हैं। वो आपके किसी प्रकार की वैकेंसी हो, कोई भी सरकारी जॉब हो। और आज हम बात करने वाले हैं यूपी पीएससी प्रारंभिक परीक्षा 2024 में, यानी कि हमारा जो टैग है वो क्या है, क्या प्रारंभिक परीक्षा तिथि में होगा बदलाव। ठीक है, अब इसका अनुमान क्या है कि हम आपको बता रहे हैं कि मुझे लगता है कि ये बदलाव होने के हंड्रेड प्रतिशत चांसेस हैं। ठीक है, कितने चांसेस हैं? चांसेस हैं, मैंने यहाँ क्वेश्चन मार्क लगा रखा, उसके लिए कुछ कारण है। वो कारण क्या है आप देख लीजिए। वो पहला कारण क्या है, अगर मैं पीसीएस 2020 की बात करूँ तो एडमिट कार्ड आ गए थे उनतीस नौ दो हज़ार बीस को। कब आ गए थे? उनतीस दो दो हज़ार, कब आ गए थे बच्चा? वो आ गए थे उनतीस नौ दो हज़ार बीस को एडमिट कार्ड आ गए थे, क्योंकि एग्ज़ाम कब था? ग्यारह दस हज़ार को, यानी कि बारह दिन के गैप गैप में, यानी बारह बारह दिन बचे थे एग्ज़ाम के और एडमिट कार्ड आ गए थे। ठीक है, वहीं पर अगर हम बात करें पीसीएस 2021 की बात, तो आठ दस दो हज़ार इक्कीस को एडमिट कार्ड आ गए थे, यानी कि आठ को आठ तारीख को एग्ज़ाम आ गए थे। और आपका एग्ज़ाम जो था वो कब था बेटा? वो आपका एग्ज़ाम था चौबीस अक्टूबर को। यहाँ भी बारह दिन का ही अंतर था, सॉरी यहाँ तो ज़्यादा का अंतर था, यहाँ कितने दिन का था, ऐसा मान चलिए सोलह दिन का यहाँ अंतर था। तो यहाँ सोलह दिन पहले एग्जाम एडमिट कार्ड जारी कर दिए थे। यहाँ अगर बात यहाँ करते हैं पीसीएस दो हज़ार बाईस में, तो एक छः दो हज़ार बाईस को एडमिट कार्ड आ गए थे और एग्ज़ाम कब था? बारह छः दो हज़ार बाईस को एग्ज़ाम था। ठीक है बच्चा, अगर हम आगे बात करते हैं दो हज़ार तेईस को भी, सारे आंकड़े हम लगाकर ही अनुमान लगा रहे हैं। आंकड़े अगर हम देखें पीसीएस दो हज़ार तेईस का, तो एडमिट कार्ड की अगर हम बात करें तो दो तारीख को, यानी कि दो मई दो हज़ार तेईस को एडमिट कार्ड आ गया था। exam date जो थी वो चौदह मई थी, यहाँ भी बारह दिन का गैप था, अप्रोक्सली बारह दिन, ग्यारह दिन, बारह दिन ये आज में रहे हैं, ये गैप रहा है। अब यहाँ देखिए आप बच्चा, पीसीएस दो हज़ार चौबीस में आज पाँच तारीख हो चुकी है, यानी कि आज देखिए टाइम देखिए ग्यारह बजकर आपके बारह मिनट हो चुके हैं, यानी ग्यारह बजकर बारह मिनट, यानी कि तेईस बजकर बारह मिनट हो चुके हैं जब ये वीडियो हम बना रहे हैं, यानी कितने तेईस बजकर तेईस बजकर और बारह मिनट हो रहे हैं, यानी कि ग्यारह बजकर बारह मिनट हो रहे हैं पीएम। ठीक है, और अभी तक कोई भी अपडेट नहीं, तो पाँच तारीख तो चली ही गई मान लीजिए, और अड़तालीस मिनट की बात है। उसके बाद छः तारीख शुरू होगी। अगर छः तारीख में एडमिट कार्ड नहीं आता है, छः तारीख में एडमिट कार्ड नहीं होता है, तो इसके बीच में कितने दिन बचे हैं? ग्यारह दिन बचे हैं। ठीक है भैया, तो छः तारीख कल कल का दिन और है आपका। अगर छः तारीख में आपका एडमिट कार्ड आ जाते हैं तो तो सही बात है, अगर छः तारीख में एडमिट कार्ड नहीं आते हैं तो फिर इसके चांसेस जो हैं, फिर क्या है, अभी एडमिट कार्ड की ना डेट है ना कुछ है, फिर इसके चांसेस ये होते हैं कि एग्ज़ाम में कुछ ना कुछ चेंजिंग देखा जाएगा। ठीक है, और अगर एडमिट कार्ड कल आ जाते हैं, अगर कल एडमिट कार्ड आ जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप अपनी तैयारी बरकरार रखेंगे। सत्रह तारीख कब है? सत्रह तारीख को आपका एग्ज़ाम है, यानी कि सत्रह और तीन दो हज़ार चौबीस को आपका एग्ज़ाम है। और अगर कल एडमिट कार्ड नहीं आते हैं तो फिर सीधा जो है मैं आपको बता देता हूँ कि दो जून दो जून से लेकर आपके दस जून के बीच आपका जो है ये एग्ज़ाम मांगा जाएगा। क्योंकि अब इसके और भी चांसेस लगते हैं। एक चांस इसका ये भी लग रहा है कि अभी R O A R O R O और ए आर ओ का एग्ज़ाम जो है वो क्या हो चुका है, वो कैंसिल हो चुका है कराकर, ठीक है, फ़िलहाल में। और अभी जो है यूपीपीसीएस ने एपीएस का रिजल्ट भी, एपीएस का रिजल्ट भी दिया है। तो कहीं ना कहीं ये भी आपके थोड़े से यहाँ पर चांसेस लग रहे हैं। इस वजह से मैं आपको ये बात इसलिए बोल रहा हूँ, ठीक है भाई। क्या चांस दिया है, एपीएस का रिजल्ट दिया है। और सीधी बात यह है कि आर ओ आर ओ का जो है एग्ज़ाम कैंसिल भी हुआ है। तो लग रहा है कि कल का दिन और वेट कर सकते हैं हम लोग, कल या देखते हैं, अगर क्या पता इस बार रिजल्ट थोड़ा डिले, सॉरी एडमिट कार्ड थोड़ा लेट जारी करें। परंतु फिलहाल में आंकड़ों को देख के लग रहा है कि एग्ज़ाम हट सकता है, मगर श्योर नहीं है अभी फ़िलहाल में। आप अपनी तैयारी फिर भी रखो, क्योंकि तैयारी रखोगे बहुत अच्छी बात है। परंतु सारे आंकड़े हमने आपको दिखाए हैं, देख लीजिए, ये आंकड़े देखिए सब आपके। यहाँ पर जो आंकड़ा है पीसीएस 2020 का आंकड़ा है, इसमें 29 तारीख को एडमिट कार्ड आ गया था, 11 तारीख को एग्ज़ाम हुआ था। यहाँ पर 8 तारीख को एडमिट कार्ड आ गया था, 24 तारीख को एग्ज़ाम हुआ था, 1 तारीख को एडमिट कार्ड आ गया था, 12 तारीख को एग्ज़ाम था, ठीक है। अगर हम आगे देखते हैं तो 23 वाला देख लीजिए, 2 तारीख को एडमिट कार्ड आ गए थे और 14 तारीख को एग्ज़ाम था। अभी यहाँ पर कुछ ऐसा नहीं है, ठीक है, ऐसा अभी कुछ नहीं हुआ है। तो देखते हैं फिलहाल में, वरना तो आपकी जो डेट है वो आपकी क्या हो सकती है, वो डेट आपकी हट सकती है। और वो डेट कहाँ जा सकती है, आई थिंक जून में वो डेट जा सकती है, ठीक है। और देखते हैं कल को क्या अपडेट आता है, फिर भी एक्टिव रहना लिंक पर भी, वेबसाइट पर भी और चैनल पर भी, ठीक है दोस्तों। तो अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, बेल आइकन ऑन करते हैं। मिलते हैं अपडेट के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।